तो भाई monsterverse की सबसे एंटिसिपेटेड मूवी अभी है Godzilla x kong. यहाँ पे हाइप ऐसी है कि जब गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग आई थी उससे भी ज़्यादा यहाँ पे हाइप है।
क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन दोनों की जो लड़ाई है वो आपस में नहीं हो रही है, बल्कि ये लोग एक टीम में काम करेंगे। हालांकि ट्रेलर में आप लोग को लगा होगा कि जब godzilla और kong का काफ़ी महीनों बाद या फिर काफ़ी सालों बाद दोबारा से एनकाउंटर हुआ था, तो यहाँ पे godzilla kong पे दोबारा से अटैक करने लगा था, वहाँ पे जहाँ पे पिरामिड वाला सीन था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये लोग दोस्त नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये दुश्मन भी नहीं है, क्योंकि डायरेक्टर्स ने यहाँ पे पहले क्लियर कर दिया है इनका रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। क्योंकि जहाँ पे जो godzilla है वो नेचर में बैलेंस लाने का काम करता है, वही जो kong है वो ह्यूमंस को प्रोटेक्ट करता है एक तरीके से। और kong का दिन पर दिन बॉन्ड काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया है और यहाँ पे इनकी ग्रोथ्स भी हुई है। जैसे कि हम लोग बात करें godzilla की, तो वो काफ़ी देर तक बर्फ़ में सोया था, जिससे उसकी एनर्जी चेंज हो गई है और यहाँ पर हम लोग को एक पिंक godzilla इवॉल्व होते नजर आया है। बात करें kong की, तो kong की भी हाइट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों अब यहाँ पे खबर ये आ रही है कि इनकी मूवी का post credit scene लीक हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो खबर है, ये लीक वाली जो भी आती है उस पर ग्रेन ऑफ सॉल्ट ज़रूर होता है, यानी कि इसमें कुछ परसेंट सच्चाई होती है, कुछ परसेंट फैन मेड होती है। लेकिन यहाँ पे एक बात तो है, लीक्स जैसी भी हो ऑडियंस को इसे सुनने में मज़ा तो आता है।
अब यहाँ
यहाँ पे पूरी पिक्चर लीक नहीं हो गई कि यहाँ पे आगे जाके क्या होगा, ये लोग कैसे बैटल करेंगे, हॉलो अर्थ का क्या राज है, godzilla आगे जाके वापस सो जाएगा, ये सब नहीं बताया गया है। लेकिन हाँ, इसकी एक तरीके से एंडिंग बता दी गई है और जो भी मॉन्स्टर लवर्स फ़ैन होंगे वो लोग इसकी एंडिंग को अज्यूम भी कर सकते हैं।
क्योंकि
पहली बात तो ये, ये मूवी सिर्फ godzilla के बारे में नहीं है बल्कि kong के बारे में भी है। और दूसरी बात ये, इस मूवी में जो ह्यूमंस का इन्वॉल्वमेंट होता है वो काफ़ी कम होता है, लेकिन हाँ उनका एक छोटा सा इन्वॉल्वमेंट भी इन monsterverse की दुनिया में, मॉन्स्टर की लाइफ में काफ़ी ज़्यादा भूचाल लाता है। अब जैसे कि हम लोग बात करें पुराने वाली godzilla मूवी की, तो यहाँ पे हॉलो अर्थ की एनर्जी से उन्होंने मेका godzilla को ताकत दी थी, जिसकी वजह से जब आप लोग को याद होगा godzilla और मेका godzilla आपस में बैटल कर रहे थे और जब उन दोनों के बीच में बीम बैटल हुई थी, यानी कि godzilla अपनी जो लेज़र बीम है वो मेका godzilla के ऊपर अटैक किया था और मेका godzilla ने भी अपनी बीम के साथ godzilla पर अटैक किया था, तो एक समय ऐसा था उन लोग की बीम आपस में लड़ गई थी। लेकिन हैरानी तब होती है जब मेका godzilla की जो बीम है वो godzilla की बीम को ओवर पावर कर देती है, जिससे एक समय के लिए godzilla भी घबरा जाता है। हालांकि जो Godzilla वर्सेस kong मूवी आई थी उसमें हम लोग ने पहले ये देखा था कि एक राउंड में kong जीत रहा था, उसके बाद दूसरे राउंड में godzilla जीत रहा था, फिर यहाँ पे godzilla एंड में ऑलमोस्ट kong को ख़त्म कर देता है लेकिन मारता नहीं है। और वही दूसरी तरफ हम लोग ये देखते हैं godzilla पहले से थका हारा रहता था, फिर मेका godzilla उस पर अटैक कर देता है। लेकिन मैं ये सब कहानी आपको क्यों समझा रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इन सब के पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न था ह्यूमंस का इन्वॉल्वमेंट, सीधे तरीके से कहे उनका इंटरफेरेंस नेचर के साथ।
या फिर
यहाँ पे अगर ये मेका godzilla ना बनता तब चीज़ें कुछ अलग होती। अब यहाँ पे ह्यूमंस भले कम दिखाए जाते हैं, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, वो लोग किसी तरह godzilla की एनर्जी हो चाहे हॉलो अर्थ की एनर्जी हो, उन सब पे एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर आप लोग को पता होगा इसके आगे भी वो लोग जा सकते हैं, क्योंकि हम लोग बात करें यहाँ पे साइंस की तो वो हमेशा एक चीज़ मांगती है जो कि है एवोल्यूशन। और ख़ासकर अगर हम लोग बात करें monsterverse की तो यहाँ पे एवोल्यूशन काफ़ी एक आम बात है, खासकर मॉन्स्टर के बीच में। तो यहाँ पे अब अगला तरीका जो ह्यूमंस लोग करने वाले हैं वो godzilla के डीएनए को स्पेस में भेजने का काम है, जिसकी वजह से यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एक अजीब चीज़ होगी, वो जो डीएनए है वो ब्लैक होल में मर्ज हो जाएगा और किसी तरह एक साइंटिफिक तरीके से एक नए godzilla का जन्म होगा, जिसे हम लोग कह सकते हैं स्पेस godzilla. अब यहाँ पे जो स्पेस godzilla है, जो लोग godzilla के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं वो लोग समझ गए होंगे मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, वो क्या बला है। लेकिन ये अगर आ गया ना तो ये एक तरीके का godzilla यूनिवर्स में थैनोस का काम करेगा, जिसके लिए पता नहीं कितने लोगों को एक साथ जुड़ना पड़ेगा इसे हराने के लिए, क्योंकि भाई ये मामूली godzilla नहीं है जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में बड़ा हुआ है।
पहली
बात तो ये, ये godzilla के डीएनए सैंपल से बना है, प्लस ये डीएनए सैंपल प्योर नहीं है। जो साइंटिस्ट इस डीएनए को स्पेस में भेजे हैं वो ये बात को साबित करना चाहते हैं कि godzilla स्पेस में भी सर्वाइव कर सकता है, इसलिए उसके डीएनए सैंपल में यहाँ पे उन्होंने काफ़ी चीज़ें चेंज की होंगी, अपनी कुछ आर्टिफिशियल चीज़ें ऐड की होंगी उस डीएनए सैंपल को इतना मजबूत, इतना ताकतवर बनाने के लिए कि वो स्पेस में जाके भी सर्वाइव कर जाए।
और इसी
मॉडिफिकेशन के चलते उन्होंने ना जाने क्या-क्या इम्प्योरिटीज़ मिलाई होगी उस डीएनए में, जिसकी वजह से वो डीएनए एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं करप्ट हो गया होगा। और जब वो स्पेस में जाके जानबूझ के या फिर गलती से ब्लैक होल के साथ या फिर ब्लैक होल के कुछ एलिमेंट के साथ मर्ज हुआ होगा, तो वो जो godzilla है वो यहाँ पे किसी के नहीं सुनने वाला। और वो godzilla अर्थ पे कैसे आएगा, इसकी कहानी एक अलग तरीके से दिखाई जाएगी। क्या पता वो जब godzilla हो, साइंटिस्ट उसको छोटे रूप में अर्थ पर ले आए किसी स्पेसशिप की मदद से, और बाद में वो बड़ा होके ये क्या कारनामा कर दे कोई नहीं जानता। लेकिन हाँ, स्पेस godzilla की बात करें तो उसके बाद एक चीज़ है कि यहाँ पे उसकी ताकत अजीब है।
और उसके
जितने भी साइकोलॉजिकल, फिजिकल और इवन बायोलॉजिकल लॉज हैं वो बिल्कुल गिडोरा जैसे हैं। अब जैसे godzilla ने जब गिडोरा का सर पहली बार काटा था तो गिडोरा का सर दोबारा उग गया था, और ये इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पे जो गिडोरा था वो अर्थ का क्रिएचर नहीं था, बाहर से आया था, जिस पे अर्थ के लॉज लागू नहीं होते हैं। और अगर वो रीजनरेट कर भी लेता है, जैसे छिपकली या फिर हम लोग देखते हैं बाकी कुछ प्रजाति को, जैसे मेढक, उनके अगर टांग उंग काट दे तो वो रीजनरेट करते हैं, लेकिन वो इतनी तेज़ी से नहीं करते जितनी तेज़ी से वो गिडोरा कर रहा था। उसी तरह दोस्तों ये जो स्पेस godzilla है इसकी भी साइकोलॉजी या फिजियोलॉजी जो भी कहे वो काफ़ी ज़्यादा अलग होगी, और वो काफ़ी अलग एक तरीके का क्रिएचर है जो पहली बार नेचर, स्पेस सब कुछ मिला उला के ह्यूमंस के एक्सपेरिमेंट से बना होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें ह्यूमंस का क्या इंटेंशन था? ह्यूमंस को लगा कि वो बस एक टेस्ट करना चाहते कि अगर गॉडजिला स्पेस में सर्वाइव कर जाता है तो गॉडजिला को किसी और प्लैनेट पर लग के उसको इवॉल्व करने की कोशिश करें। अब फॉर एग्जांपल हम लोग ने अर्थ पे तो गॉडजिला देख लिया, लेकिन क्या हो अगर गॉडजिला मार्स पे रहता है तो उसके इन्वायरमेंट उसको कैसे अफेक्ट करेंगे, या फिर जब गॉडजिला किसी और प्लैनेट पर रहता है तो उस प्लैनेट के वातावरण में वो कैसे इवॉल्व करता है, ये साइंटिस्ट को देखना था, उस पर स्टडी करनी थी ताकि वो अपने अर्थ के गॉडजिला को और अच्छे से समझ सके और जान ले कि ये प्रजाति कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है। और यहाँ से हो सकता है उनके कुछ पॉजिटिव मोटिव्स भी हो कि यहाँ पे हो सकता है उस गॉडजिला की वजह से वो ह्यूमंस की इवोल्यूशन को भी स्टडी करने वाले हो, क्योंकि यहाँ पे वो ह्यूमंस को भी कहीं और प्लैनेट पे ट्रांसपोर्ट करने वाले हो। लेकिन उनका एक्सपेरिमेंट गलत साबित हुआ और यहाँ पे अनजाने में ही सही स्पेस गॉडजिला का जन्म हो गया। अब दोस्तों ये जो स्पेस गॉडजिला आएगा, क्या ये इस फ्रेंचाइजी का अंत करेगा? यानी कि दोस्तों एक तरीके से देखा जाए, अगर हम लोग बात करें इस गॉडजिला मूवी की, तो यहाँ पे अगली जो गॉडजिला पार्ट आने वाली है वो क्या एक तरीके से एंड गेम होगी, जहाँ पे स्पेस गॉडजिला आएगा और गॉडजिला अपने आप को सेक्रीफाइस करके यहाँ पे ख़त्म कर देगा, जैसे आयरन मैन और थैनोस के बीच में हुआ था, ऐसा कुछ होगा? अब ये तो नहीं पता, ये डिपेंड करता है कि monsterverse कितना आगे तक ले जाना चाहते हैं, क्योंकि monsterverse तो अभी जाके काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हुआ है और फैंस लोग इसके बारे में बात करना शुरू किए है, नहीं तो पहले से मार्वल और डीसी के बारे में बात होती थी। वैसे डीसी की शायद बात होती थी, पता नहीं, लेकिन हाँ यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है, अगर ये post credit scene जो कह रहे हैं सो कॉल्ड लीक हो चुका है वो सही साबित तो ऑडियंस की एक्साइटमेंट और यहाँ तक कि क्यूरियोसिटी का भी कोई ठिकाना नहीं होगा और ये वन ऑफ द बेस्ट अगली गॉडजिला मूवी साबित होगी। अब देखते हैं कि आगे क्या।